आज का हमारा टॉपिक है how to add task in Google Task for new Google Calendar events. Google Task एक टास्क मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है। हम चाहते हैं कि जब भी Google Calendar में हम कोई नया इवेंट क्रिएट करें तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज करके गूगल टास्क पे एक टास्क हो जाए क्रिएट। जी हाँ, इस पूरी प्रोसेस को आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Calendar और गूगल टास्क के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया इवेंट क्रिएट होना Google Calendar में और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज करके एक टास्क क्रिएट हो जाना गूगल टास्क में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो आइए बनाते हैं एक ऐसा ऑटोमेशन Google Calendar और गूगल टास्क के बीच में कि जैसे Google Calendar में हम कोई नया इवेंट क्रिएट करें तो ऑटोमेटिकली गूगल टास्क पर टास्क हो जाए क्रिएट, वो भी सेम डिटेल्स के साथ। तो इस पूरी प्रोसेस को आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Calendar और गूगल टास्क के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहाँ आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक कनेक्शन बिल्ड करना है दो एप्लीकेशंस के बीच में, इसलिए हम यूज करेंगे Pabbly Connect का। क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। जैसे ही आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं add Google task for new Google calendar events. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना हमको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जैसे मैं Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करूं तो ऑटोमेटिकली जो इवेंट की डिटेल्स है उन्हीं डिटेल्स का यूज करके गूगल टास्क में ऑटोमेटिकली एक टास्क हो जाए क्रिएट। तो ये है आज का हमारा ऑब्जेक्टिव। तो चलते हैं Pabbly Connect पे। सबसे पहले चूज करते हैं हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन Google Calendar और ट्रिगर इवेंट में हम सेलेक्ट करेंगे न्यू इवेंट। इसका मतलब Google Calendar में जैसे कोई नया इवेंट मैं क्रिएट करूं तो मैं चाहता हूं मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाए और उसकी डिटेल सबसे पहले कैप्चर हो Pabbly Connect के पास, और फिर Pabbly Connect की मदद से हम एक टास्क कर देंगे क्रिएट गूगल टास्क में। क्लिक करेंगे कनेक्ट पे और अब Google Calendar के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना है हमको एड न्यू कनेक्शन पे, फिर क्लिक करना है साइन इन विद गूगल।
और यहाँ से चूज कर लेना अपना अकाउंट। इसके बाद हमको एक्सेस देनी है Pabbly Connect को Google Calendar से कनेक्ट करने के लिए। और अब देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब जो हमारा Google Calendar का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले हमको यहाँ पे चूज करना है कैलेंडर। तो आप देख सकते हैं ये है मेरे Google Calendar का अकाउंट और यहाँ पे मैंने कई सारे कैलेंडर्स क्रिएट करके रखे हैं like task, demo test, birthdates and मेरे नाम से। तो यहाँ से हम चूज कर लेंगे हमारा पर्टिकुलर कैलेंडर जिसको मैंने नाम दिया है डेमो टेस्ट। मैं चाहता हूँ कि जब भी डेमो टेस्ट वाले इस कैलेंडर में मैं कोई नया इवेंट क्रिएट करूँ तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज करके गूगल टास्क में एक टास्क हो जाए क्रिएट। तो चलेंगे Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज करेंगे कैलेंडर डेमो टेस्ट। अब देखिए जैसे ही मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा, जो भी लास्ट अपडेटेड इवेंट होगा इस हमारे Google Calendar का, ऑटोमेटिकली उसका डिटेल्स फैच हो जाएगी Pabbly Connect के पास। तो Pabbly Connect पे save and send test request के बटन पे क्लिक करने से पहले हम चलते हैं Google Calendar पे और यहाँ पे क्रिएट करते हैं एक नया इवेंट। फिर आप देखिएगा जैसे ही मैं Pabbly Connect पे जाके save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा तो जो भी लास्ट अपडेटेड इवेंट्स की डिटेल्स रहेगी वो कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास, वो भी ऑटोमेटिकली। तो सबसे पहले यहाँ पे क्रिएट करते हैं एक नया इवेंट। तो मान लीजिए थर्टीएथ को मैं एक इवेंट करता हूँ क्रिएट, क्लिक करना आपको क्रिएट पे, फिर जाना है इवेंट पे। सबसे पहले यहाँ पे हमको प्रोवाइड करना है टाइटल हमारे इवेंट का, then description, location, start date and end date. तो ये सारी डिटेल्स मैं करता हूँ फिल। तो देखिए ये सारी फील्ड्स मैंने कर दी है फिल। टाइटल है हमारी मीटिंग का, there is a meeting with team in hotel Taj. ये हमारा description, need to book a table, location हमने यहाँ पे दी है भोपाल मध्य प्रदेश इंडिया, और ये है हमारी डेट ट्यूसडे थर्टीएथ में 1:30 पीएम से 2:30 पीएम के बीच हमारी मीटिंग। तो ये पूरी मैंने डिटेल्स यहाँ पे कर दी है फिल। अगर आप किसी गेस्ट को इनवाइट करना चाहते हैं तो उनकी मेल आईडी भी यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं या फिल कर सकते हैं। अब सिंपली क्लिक करते हैं हम सेव पे और देखिए यहाँ पे मैंने एक इवेंट कर दिया है क्रिएट थर्टीएथ ऑफ मई 2023 को कि there is a meeting with team in hotel Taj 1:30 to 2:30 PM। ये हमारी मीटिंग का टाइम, ये हमारा description, need to book a table और ये हमारी लोकेशन। देखिए इवेंट यहाँ पे कर दिया क्रिएट। अब चलते हैं Pabbly Connect पे, आप क्लिक करेंगे हम save and send test request पे, तो आप देखेंगे जो हमारा लास्ट अपडेटेड इवेंट होगा उसकी डिटेल्स फेच हो जाएगी Pabbly Connect के पास, वो भी ऑटोमेटिकली। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स भी रिसीव हो चुका है, स्टेटस पे बता रहा है कंफर्म। और देखिए ये थी हमारी summary, there is a meeting with team in hotel Taj. ये थी हमारी start date and time. Start date थी हमारी thirtieth of May 2023, 1:30 PM। Scroll down करते हैं नीचे, ये थी हमारी लोकेशन और ये थे हमारी एंड डेट एंड टाइम और ये था हमारा डिस्क्रिप्शन। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Google Calendar और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे ही Google Calendar पे हम कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है 10 मिनट्स, इसका मतलब ये है कि जो Google Calendar और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन है वो एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर 10 मिनट पर जाके Google Calendar से सारी डिटेल्स करेगा फैच और ले आएगा Pabbly Connect के पास। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। अब सेम डिटेल्स का यूज करके हमको गूगल टास्क पर टास्क करना है क्रिएट। तो ऐसे चूज कर लूंगा मैं मेरी एक्शन एप्लीकेशन गूगल टास्क।
और एक्शन इवेंट में सिलेक्ट करेंगे क्रिएट टास्क, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे और अब गूगल टास्क के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना है हमको एड कनेक्शन पे, फिर क्लिक करना है साइन इन विद गूगल और यहाँ से चूज कर लेना अपना अकाउंट। फिर देनी है हमको एक्सेस Pabbly Connect को गूगल टास्क से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब जो हमारा गूगल टास्क का अकाउंट है वो भी कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले चूज करनी है हमको टास्क लिस्ट, मतलब किस पर्टिकुलर लिस्ट में हमको टास्क करना है क्रिएट। तो चलते हैं गूगल टास्क के अकाउंट पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो लिस्ट क्रिएट करके रखी है, एक का नाम है माई टास्क, एक का नाम है न्यू टास्क। इन लिस्ट पे सबको सिलेक्ट करना है कि आपको किस पर्टिकुलर लिस्ट पे टास्क करना है क्रिएट। तो मान लीजिए मेरे को करना है माई टास्क वाले लिस्ट में एक टास्क क्रिएट, तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज कर लूंगा मेरी लिस्ट माई टास्क। फिर आता है task title, notes and due date. तो इन फील्ड्स को फिल करने के लिए हम यूज करेंगे मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था, ये जो पूरा रिस्पॉन्स मिला था, इसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहा है, insert data from previous step. Google calendar हमारी प्रीवियस स्टेप भी थी, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन भी थी, वो आपको हो रही होगी यहाँ पे शो। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था वो पूरा आपको होने लगेगा यहाँ पे शो। देखिए ये था हमारे इवेंट का टाइटल, ये था हमारा status, time zone, start date, end date, और ये था हमारा डिस्प्ले नेम और ये था हमारा डिस्क्रिप्शन। तो देखिए पूरा रिस्पॉन्स जो हमको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन में वो पूरा आपको हो रहा होगा यहाँ पे शो। सबसे पहले मैप करेंगे हमारे टास्क का टाइटल। तो जिस टाइटल से हमने इवेंट क्रिएट किया था Google Calendar पे, उसी सेम टाइटल से हम एक टास्क क्रिएट करना चाहते हैं गूगल टास्क पे। तो सेम टाइटल मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो देखिए ये था हमारा title, there is a meeting with team in hotel Taj. फिर आता है नोट्स। तो नोट्स क्या था हमारा, स्क्रॉल डाउन करेंगे वापस नीचे, तो ये था हमारा notes, needs to book a table. इसके बाद आती है हमारी ड्यू डेट। तो ड्यू डेट भी हम कर देंगे मैप। तो ड्यू डेट क्या थी हमारी, वापस क्लिक करेंगे Google Calendar पे, स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे और यहाँ से चूज कर लेंगे हमारी ड्यू डेट। तो देखिए ड्यू डेट क्या है हमारी, तो देखिए ये है हमारी due date, start date and time. तो ये हमारी start date and time thirtieth of May 2023 1:30 PM। और देखिए फॉर्मेट एकदम सेम फॉर्मेट में, यूटीसी फॉर्मेट में, यही फॉर्मेट में हमको डेट यहाँ पे मैप करनी थी, क्योंकि जो भी गूगल कैलेंडर्स के इवेंट्स रहते हैं, जो भी गूगल की एप्लीकेशंस रहती हैं, उस पर जो डेट रहती है वो यूटीसी फॉर्मेट पे रहती है। तो जो हमारी डेट है वो ऑटोमेटिकली यूटीसी फॉर्मेट पे ही हमको मिली है Google Calendar से, इसलिए हमको उसको चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर हमको इस डेट को फॉर्मेट करना होता तो हम यहाँ पे यूज करते हैं Pabbly का एक फीचर जिसको हम कहते हैं डेट टाइम फॉर्मेटर। तो देखिए पूरा डेटा यहाँ पे मैंने कर दिया मैप। अब यहाँ पे आप एक चीज सोच रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज क्यों किया है और ये मैपिंग क्यों जरूरी होती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा यहाँ पे हमने मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब जब भी Google Calendar में मैं कोई नया इवेंट क्रिएट करूंगा कुछ डिफरेंट डिटेल्स के साथ, डिफरेंट टाइटल के साथ, तो ऑटोमेटिकली वो जो न्यू डेटा है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट और हमारा वर्कफ्लो हो जाएगा ट्रिगर और गूगल टास्क पे टास्क हो जाएगा क्रिएट, वो भी सेम डिटेल्स के साथ, मतलब न्यू डेटा के साथ।
इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर हम ये डेटा मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, मतलब जब भी वर्कफ्लो रन करता ये डेटा कभी चेंज नहीं होता। पर क्योंकि यहाँ पे हमने मैपिंग का यूज़ किया है तो जब भी हम Google Calendar पे कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो जो नया डेटा है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट और हमारा वर्कफ्लो हो जाएगा ट्रिगर। अब सिंपली हमको क्लिक करना है save and send test request के बटन पे, तो आप देखेंगे गूगल टास्क में ऑटोमेटिकली टास्क हो जाएगा क्रिएट। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स भी रिसीव हो चुका है, जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। इसका मतलब गूगल टास्क में ऑटोमेटिकली टास्क क्रिएट हो चुका होगा इस पर्टिकुलर लिस्ट में। तो चलते हैं गूगल टास्क के अकाउंट पर और देखिए यहाँ पे टास्क हो चुका है automatically create. There is an meeting with team in hotel Taj. Description है need to book a table और ड्यू डेट है हमारी थर्टी ऑफ मई 2023, इसका मतलब ट्यूसडे। तो जो वर्क फ्लो हमने बनाया है Pabbly Connect में, इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन सेटअप कर दिया है जो वर्क करेगा हर 10 मिनट पे, क्योंकि Google Calendar और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। और ये जो पूरा ऑटोमेशन है केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। जैसे ही आप Google Calendar में कोई नया इवेंट क्रिएट करेंगे, ऑटोमेटिकली गूगल टास्क में एक टास्क हो जाएगा क्रिएट। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ पे इसे बड़े आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.